8 मार्च को दुनिया भर में महिला दिवस मनाया जाएगा। आज हम एक ऐसी महिला अधिकारी से बात करेंगे जो पहले शिक्षा के क्षेत्र में काम कर रही थी और अब आईपीएस अधिकारी बनकर देश की सेवा कर रही हैं। हमारे साथ बात करने के लिए मध्य जिला डीसीपी श्वेता चौहान है। मैम, शिक्षा से पुलिस का सफर कैसा रहा?
देखिए, बचपन से ही मैं चाहती थी कि बड़े होके कुछ देश के लिए कुछ करें, समाज के लिए कुछ करें। तो पहले मैं शिक्षा के क्षेत्र में उतरी, जो कि एक अच्छा काम है, जिसको कि समाज के निर्माताओं के लिए बहुत ज़रूरी है और वो मैं कर रही थी। उसके बाद मैंने सोचा कि इसमें आईपीएस बन के या फिर कोई इस तरह का काम करके जिसमें कि पब्लिक इंटरफेस ज़्यादा होता है, तो आप ज़्यादा लाइव्स को टच कर सकते हैं। तो ये सोचते हुए मैंने आईपीएस के लिए ट्राई किया और भगवान की दया से वो मुझे मौका भी मिला। तो अब मैं इसलिए आईपीएस में रह के कोशिश करती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हम एम्पावर कर सकें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की मदद कर सकें, ख़ास तौर पे महिलाओं के लिए कुछ काम कर सकें और एक सशक्त और एक सुसंस्कृत समाज हम लोग बना सकें।
मैम 2010 बैच की आईपीएस हैं, अभी फिलहाल सेंट्रल जिला संभाल रही हैं जो दिल्ली में एक संवेदनशील जिला माना जाता है। मैम, मध्य जिला में चौंसठ साल बाद कोई महिला पुलिस अधिकारी यहाँ पर लगी है, कितनी बड़ी चुनौती है, कितनी बड़ी जिम्मेदारी है?
देखिए, पुलिसिंग जो है वो जेंडर पे डिपेंड नहीं करती है। ये हम सभी अधिकारी हैं और सब लोग अपने अपनी जगह रह के काम करते हैं। एक पूरे जो एक पूरा सिस्टम है पुलिसिंग का, उसको चलाते हैं। तो जो हमारे माननीय सीपी सर ने विश्वास दिखाया है, मुझे ये ज़िम्मेदारी दी है, मैं कोशिश करती हूँ कि मैं इस पर खरी उतरूँ और पूरी जी जान से मैं मेहनत करती हूँ। और आप पुलिसिंग में कोई भी महिला या पुरुष नहीं होता है, ये एक जेंडर न्यूट्रल जॉब है और वैसा ही होना भी चाहिए, पब्लिक को भी उसे वैसे ही देखना चाहिए।
मैम, अगर सेंट्रल जिले की बात की जाए, बेहद ही संवेदनशील इलाका माना जाता है, तो यहाँ पर पुलिसिंग कितना चुनौतीपूर्ण रहता है और महिलाओं के लिए किस कदर काम कर रही हैं आप महिलाओं को आगे बढ़ाने के लिए?
देखिए, सेंट्रल ज़िला थोड़ा सेंसिटिव समझा जाता है, थोड़ा, क्योंकि यहाँ पे अलग-अलग समुदायों के लोग रहते हैं। पॉपुलेशन जो है लगभग आधी-आधी होने से ऐसा रहता है कि यहाँ पे सेंसिटिविटी थोड़ी सी हाई रहती है, तो हमें भी काफ़ी अलर्ट रहना पड़ता है और हमें एक अपना इंटेलिजेंस नेटवर्क जो है थोड़ा मजबूत रखना पड़ता है। बिल्कुल चैलेंजिंग है, लेकिन उसमें कोई डरने की बात नहीं है। मैं हर चुनौती के लिए तैयार हूँ, अपनी तरफ से कोशिश करती हूँ कि सबसे अपना बेस्ट दे सकूँ। रही महिलाओं की बात, तो महिलाओं को आगे लाने में दो तरह की भूमिकाएं रहेंगी। एक तो ये कि हम अपराध पे काबू करें जो महिलाओं को अफेक्ट करते हैं, जिस तरह के स्ट्रीट क्राइम, ईव टीजिंग हो गई, कभी चेन स्नैचिंग हो गई, रॉबरी हो गया, उन चीज़ों पे हम लोग कंट्रोल करें ताकि उनको एक सेफ्टी का, सुरक्षा का एक माहौल मिले, तो वो जो करना चाहें, जो नौकरी पे जाना चाहें, अगर पढ़ना चाहें, तो उनको उनको हम पंख दें, उनको हम लोग एक तरह से फैसिलिटेट करें ताकि वो फ्रीली अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ सकें।
दूसरा होता है कि हम लोग ग्रीवेंस रिड्रेसल पे काम भी करें कि जैसे कि कोई कंप्लेंट आती है तो महिला अगर पुलिस को अप्रोच करे तो उसकी हम हेल्प कर पाएँ। तो उसको मद्देनज़र रखते हुए मैंने अपने ज़िले में पिंक बूथ की शुरुआत की है, जो कि एक इनिशिएटिव है जिसको कि सबने पसंद भी किया है। और आज दिल्ली में पहला हमने बनाया था, 22 अक्टूबर को बनाया था पिछले साल, और अब दिल्ली में 48 पिंक बूथ बन चुके हैं। ये एक वुमन फैसिलिटेशन बूथ है जिसमें कि वुमन एम्प्लॉय मतलब वुमन पुलिस पर्सनल रहती हैं, वुमेन ऑफिसर्स रहती हैं और महिला कंप्लेनेंट्स की समस्याओं को वहीं पे सुलझाने की कोशिश करती हैं। हमने कई तरह की सुविधाएँ उन बूथ्स में दी हैं। हम लोग वहाँ पे आपकी अगर लॉस्ट रिपोर्ट है वो वहीं से मिल सकती है, तो आपको कोई काउंसलिंग की ज़रूरत है वहाँ मिल सकती है, कंप्लेंट्स का निवारण तो होता ही है। अगर कोई एफआईआर करवानी है, ई एफआईआर वहाँ पे होने की हम लोग सुविधा दे रहे हैं। तो एक तरह से एक वन स्टॉप आपका सेंटर की तरह वो काम करेगा महिलाओं के लिए। अ, उसके अलावा हम लोग ने एक अपने ही यहाँ पे महिला जो पुलिसकर्मी हैं उनके लिए ये मैंने काम किया है कि उनको फील्ड में उतारा है ज़्यादा से ज़्यादा। तो हमने प्रशक्ति प्रोग्राम शुरू किया है जिसमें महिलाओं के अंदर की छुपी हुई शक्ति को बाहर निकालने के लिए और प्रबल करने के लिए, प्रखर करने के लिए हमने ये किया है कि उनको बीट्स में लगाया है, अपने मेल काउंटर पार्ट्स के साथ वो काम कर रही हैं, कंधे से कंधा मिलाकर कर रही हैं। और हमें बिल्कुल भी मतलब मुझे गर्व के साथ मैं कह रही हूँ कि जो पहले काम जैसा होता था उससे अच्छा ही हो रहा है, कहीं पे कोई कमी मुझे नहीं दिख रही है। और हमने एक वीरा स्क्वाड बनाया है, लड़कियों का स्क्वाड, जिसको कि लड़कियाँ ही करती हैं पेट्रोलिंग, मोटरसाइकिल पे, स्कूटी पे लड़कियाँ निकलती हैं। और आप जब देखेंगे तो आपको भी खुशी होगी कि जितने जोश से वो लोग पेट्रोलिंग करती हैं, पब्लिक के बीच में जाती हैं, तो वो भी काबिल तारीफ़ है। एक हमने अपने ही इलाके में नया इनिशिएटिव शुरू किया है। एक वल्नरेबल ग्रुप है सेक्स वर्कर्स का, तो उनके लिए हम लोग ने एक एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी को नज़र में रखते हुए हमने एक पिंक बूथ का उद्घाटन अभी थोड़े दिन पहले ही किया है जीबी रोड इलाके में, जहाँ पे हम कोशिश कर रहे हैं उन लोगों को ऑक्यूपेशनल ट्रेनिंग देने की। कोशिश ये है कि उनको कुछ ऐसे स्किल्स दिए जाएं जिससे कि वो एम्प्लॉयबल हो जाएं और किसी और फील्ड में जाकर भी वो काम कर सकें। तो वो एक फैसिलिटी उनको देने के लिए, वो उनको रिहेबिलिटेट करने के लिए और उनको आ, आगे मतलब आगे के जीवन में जो उनका ऐसी कोई हम स्किल दे दें जो सारी ज़िंदगी उनका सहारा बने।
मैम, देश की बेटियों के लिए आपका क्या संदेश होगा?
देश की बेटियों के लिए मेरा यही संदेश है, मैं खुद, हम तीन बहनें हैं और मैं सबसे बड़ी हूँ, तो सबसे पहले तो अपनी जो एजुकेशन है, बिकॉज़ एजुकेशन इज़ एम्पावरमेंट, तो अपनी एजुकेशन से कभी कॉम्प्रोमाइज़ ना करें और खुलकर सपने देखें, क्योंकि आप सपने देखेंगी तो वो आपको एक नई दिशा देंगे, रास्ते अपने आप बन जाएंगे, सपने पूरे करने के रास्ते मिल जाएंगे। तो खुलकर सपने देखें और कोशिश करें उन सपनों को पूरा करने की।
ये सुना आपने मध्य जिला डीसीपी श्वेता चौहान को, जो पहले डीयू में शिक्षक थी, वहां पर पढ़ाती थी और उसके बाद इन्होंने आईपीएस का सफर तय किया। अब यहाँ पर रहते हुए यह महिलाओं को मजबूती दे रही हैं, चाहे वह खुद इनकी महिला पुलिसकर्मी हैं या क्षेत्र में रहने वाली महिलाएं, उनकी शिकायतों का निवारण कर रही हैं। उनके लिए जगह-जगह इन्होंने पिंक बूथ खोले हैं। इनका मानना है कि महिलाएं अगर पढ़ेंगी तो वह निश्चित ही आगे बढ़ेंगी। अमित झा, ईटीवी भारत, दिल्ली।